अगर आपके भी घर पे samsung का सिंगल डोर का fridge है तो भाई temperature एडजस्टमेंट करना आप लोगों को ज़रूर आना चाहिए। तो वीडियो में वही बताने वाला हूँ आप लोगों को। चैनल पर नहीं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सबसे पहले कुछ चीज़ें यहाँ पर मेंशन किया हुआ, ध्यान से आप देखें, विंटर, मानसून और आपका समर लिखा हुआ है। तो ये चीज़ें आपके हर fridge में रहता है, तो यहाँ पर आपको ध्यान से देख लेना है। साइड में नंबर भी है, आगे नंबर में मैं आप लोगों को बताऊँगा किस कारण से नंबर है और कैसे सेट होगा। उससे पहले कुछ चीज़ें आप समझ जाओ, इसके अलावा भी क्या है। नीचे में हम लोग आएंगे तो नीचे में कुछ और भी चीज़ें मेंशन किया हुआ है। यहाँ पर जैसे आपका बटन के यहाँ पर बता रहा है, एक ब्लू बटन है जो कि ऊपर में है, वो भी हम लोग समझेंगे। नेक्स्ट हमारा जो यहाँ पर प्रोसेस आता है वो ये बता रहा है, बहुत काम वाला चीज़ है, यहाँ पर आप ध्यान से समझिएगा। आपका चाकू, छुरी, चम्मच, इस तरह का जो भी नुकीला चीज़ रहता है वो आपको इंटरनली जो हमारा fridge का चेम्बर रहता है उसमें कभी नहीं लगाना है, ठीक है, आइस निकालने के लिए। अब यहाँ देखिए, यहाँ पर मेन पॉइंट की तरफ हम लोग बढ़ चुके हैं। वन से टू में कभी भी आप रखिएगा तो आपका विंटर सीजन में ही रखा है, ठीक है। जब आपका ठंडा का समय में रहे तो आप वन से टू के बीच में रखिएगा इसको। नेक्स्ट हम लोगों का जो आपका थ्री से फोर है वो कब रखना है, वो हमारा मानसून में रखना है। यहाँ पर मेंशन किया हुआ सामने ही, थ्री से फोर आपको तब रखना है जब हमारा मानसून हो, मतलब आपका बरसात के समय में से थ्री से फोर में अगर आप रखिएगा तो कोई भी सामान आपका ख़राब नहीं होगा कभी भी। आपका बहुत अच्छे तरीके से सामान आपका बचेगा, सब्जी रहा या फिर आपका फल फ्रूट से सारा आपका सेव रहेगा। नेक्स्ट हमारा जो लास्ट आता है फाइव से सिक्स में, वो हमारा था समर का सीज़न, मतलब आपका जब गर्मी रहता है तो आप पाँच से छः के बीच में रख सकते हैं अपने temperature का रेफ्रिजरेटर को, तो इसलिए आपका प्रॉपर ये काम करेगा, ना ही आइस ज़्यादा जमेगा ना ही कम करेगा। और जब लास्ट कर दीजिएगा तो हाईएस्ट कूल हो जाएगा, मतलब आपको कम समय में जल्दी कूलिंग चाहिए fridge में तो आप हाईएस्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से ये ऑपरेट होता है। नेक्स्ट हमारा जो ये बटन है, ये बटन को अगर आप प्रेस कीजिएगा, यहाँ पर ये बटन है देख सकते हैं, इसको बट-, बटन को प्रेस करने से आपका डिफ्रोस्ट मोड में चल जाएगा fridge, मतलब आपका जो आइस है जो कूलिंग चेम्बर में जमता है वो ऑटोमेटिक गलाना शुरू कर देगा। तो आपका ये काम करता है ब्लू बटन। तो इसका यूज़ करें आप कभी भी ओवर आइस जमता है तब। ओवर आइस जमने का और भी कुछ कारण है, वो भी आप समझ सकते हैं। चलिए उसका भी कारण मैं आप लोगों को बता देता हूँ जिससे आप लोगों को समझ में आ पाएगा। ये चेम्बर है, इसके अंदर कभी भी बहुत ज़्यादा ओवर आइस जम जाता है। ओवर आइस मतलब ज़्यादा बर्फ़ क्यों जमता है, यहाँ ध्यान से समझिए। यहाँ कुछ चीज़ें हैं। नीचे की तरफ हम लोग आएंगे तो नीचे एक थर्मोस्टेट का मतलब कि तार लगा हुआ देख सकते हैं। ये तार हमेशा सटा हुआ रहता है, कभी भी वहाँ से हट जाएगा तो ओवर आइस जमेगा, क्योंकि थर्मोस्टेट सेंस नहीं कर पाएगा कंप्रेसर ये आपका आइस पूरा जमा है या नहीं है। अगर वो सेंस करेगा तभी आपका कंप्रेसर को रेस्ट करवाता है। नेक्स्ट।